अगर आपने मेरे चैनल कब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दें तो आप लोगों की बहुत साई रिक्वेस्ट आ रही थी कि बेबी फूट की रेसिपी दीजिए आपके इस तरह से अल मिक्स फेजिटेबल खिचरी इसके लिए नहीं पर कुछ लीए यह और है चामवल और मुंकी डाल लिया है इसको में अच्छे से दोकर रख लिया है और包括 जीरा और कालिमिरी का पाओडर दो कालिमिरी और थोड़ि Egg को मैंने पीस लिया था तो यहां पर बैब कूकर ले plataforma कान कर देढेंगे जिए जबाद को क्राइक प्रि एक लागाद आपक शूचे,सका मशन काट लिगें है खाता सकcing, kalian तो यहां नहीं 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 भूकर खाल इसका प्रिटा नेए इसब्स कर देंगे,सके बाद तो बाद एम को और जलेंगे 2 एए बिढ़ दो के लिए तो इन सब चीज़ों को अच्छे से अम थोड़ा सा फ्राइख कर लेंगे उसके बाद मैं यहां पर डाल दिया है जो कि वंटेबल स्कून है और मैं इसके बाद पीश डाल दी है यह धोड़ा से जली हैं क्योंके बच्छों को आपक्छों को चाने तो नहीं तो प्सकून अप तो यहां पर मैंने आड़ कर दिया है जो हमने चामल और मुंग दाल को भीगो कर रखा दूगी आप देख रहे हम इसको तो इसके बाद अच्छे से थोड़ा सा फ्राइड कर लेंगे सब वेजिटेबल के साथ में उसके बाद मैं यहां पर आड़ कर दे पानी पानी में यहां हम इसमें high flame पर 5-6 CT आने देंगे उसके बाद हम इसकी जो फ्लेम है वो लो कर देंगे लो फ्लेम पर हम इसको एक सेटी आने देंगे उसके बाद गैस को आफ कर देंगे और जब तक कि हमारा प्रेशर रिलिज नहीं होता हम इसको ओपन नहीं कर देंगे तो यह दिखिए मैंन तो यह देखिए मारी लास सीटी आ गई है गैस को आफ कर लेते हैं जब तक के प्रेशर रिलीज नहीं होता हम इसको उपन नहीं करेंगे तो यह देखिए हमारी जो खिच्टी है वो बन करके रेडी हो गई है थोड़ा से वाटरी है अगर वाटरी रखेंगे न तो बच्चों को अच्छा लगेगा क्योंकि ज्यादा हम गाड़ी कर देंगे न उसमें पानी नहीं रहेगा तो बच्चों के हलक से नीचे नहीं उतरेगा और खाना पसंद नहीं करेंगे स्पेशली मेरे बच्चे के साथ में ऐसा होता है इसलिए मैं इसको थोड़ा सा हलका सा वाटरी र चाहें तो इसको मैश कर सकते हैं यह फुली ऑप्शनल है तो यह देखिए हमारे मिक्स वेजिटेबल खिचटी आठ से दस मिनट के अंदर बन करके रेडी हो गई है तो चलिए नेक्स रसीपी देख लेते हैं जो के है बच्चों के नाश्ते की बच्चों को बहुत ज्याद जब तक थोड़े से क्रिस्पी नहीं हो जाते और थोड़ा सा अपना कलर जो है यह चेंज नहीं करते हैं अग्या साम इसको बून लेंगे तो यह देखिए हमारे मकाने जो है ना अच्छे से भी बून गये हैं थोड़े थोड़े ना ब्राउन होने लगे हैं तो इसको हम आ तो थोड़ा सामे इसको घुमाना है हर चीज थोड़ी-थोड़ी करना है एक चकर में ना यह घुबत हो जाएंगे ज्यादा घुमाने की जरुर्वत नहीं है बस हम इसको थोड़ा सा ग्राइंड कर लेंगे तो यह दीखिए हमारे मकाने जो है ना ग्राइन हो गए हैं और अब इसमें एड़ कर देंगे 1.5 cup दूद्ध और अभी तक गयास को अन नहीं किया है जो पतिला है वो गरम है इसलिए यहां पर आपको इससे लग रहा है कि मैंने गयास ओन किया है देड़ कप दूद्ध कर दिया है अब हमने जो पाउडर बनाया है मखाने का वह हम इसमें ए इलाइची और बादाम का पाउडर दो इलाइची और बादाम को मैंने पीस लिया था अगर आप चाहे तो फ़रेस आप ड्राइफूट का पॉडर बना कर रख सकते हैं मेरे पास खतम हो गया था इसलिए मैंने कूटकर डाला है यहां पर मैंने टू टेबल स्पून शकर ऐसे खताओ ठंडी होने के बाद और जाधा गाडी होता है इसलिए थोड़ा साम इसको पतली रखें ताकि ठंडी होने के बाद सही से जम जाए तो इस देखिए अब यह और गाडी हो गया शजिक्वाव तो चली मैं इसको निगाल लेती हो, हमारी खीर बन करके हो गई है, रेडी तो चलिए अब हमारी थर्ड रेसिपी हम लोग देख लेते हैं आज मैं बना रही हूँ स्पिनेच खिचडी यानि के स्पिनेच और गाजर की खिचडी तो यहां पर मैंने टूटेबल स्पून ही चामल और टूटेबल स्पून मैंने यहां पर मुंकी दाल ली है इसको मैंने कूकर में आड़ कर दूंगे तो थोड़ा सा मैं इसमें लिया है गाजर और एक मुठी मेंने पालक ली है तो इनको हम कूकर में डाल देंगे हम ज्यादा मसालों के साथ नहीं बनाएंगे सिंपली हम इसमें नमक डाल देंगे क्योंकि बच्छों को हमेशा मसाले तार सब्सक्राद इत्युक्त इत्युक्त कांप नoqu मैं कनझों इसको मिक्स कर लेंगे सचालोग चाहर पानी डूल तो कड़िए M 스트ा कर दो इसको पानी को कर स्वाइघ तो तो कि दीए मेरे लिते हमएने पानी की मेसों कि अपनों सब्सक्राइध लेला है तो चावल थोड़े से कड़क रहते हैं तो इसलिए प्रेशर रिलीज होने के बाद ही निकालें और आप देख रहे हो यह भी न वाटरी है मैं इसी तरह से वाटरी रखती हूं ताकि बच्चों को खाने में आसानी हो उनके गले से जो आसानी से उतर जाए तो मैंने इसको भी ग्राइंड करना है आप चाहे तो मैश कर सकते हैं तो चलिए इसको निकाल लेते हैं हमारी स्पिनेच खिचड़ी बन करके हो गई है रेड़ी आज हमारी जो फोर्थ रेसिपी है वो है वेजटेबल मसाला ओर्ट्स जो के बच्चों के लिए जो है ना हेल्दी होगा तो साही चीज़े मैं आपको हेल्दी दिखा रही हूं तो यहां पर मैंने कुछ वेजटेबल चॉप करके ले लिए हैं जो के वन से टूटेबल स्प तो चलिए इम देख लेते हैं तो यहां पर मैंने कुकर ले लिया है हलका साम इसमें ऑईल या फिर घी आड़ कर देंगे और जिब हमारा गरम हो जाएगा तो हम इसमें थोड़ी पत्ता चॉप कर देंगे प्यास और एक जो लेसन था वही हम यही पर आड़ कर देंगे बस स और अगर आपको जू है ना अलग से मासाले डालना है तो आप इसमें डाल सकते हैं अगर आपके और ऊसल्किसे हो का यह ज़िए हंकरust प्लिउठ्या एक दो अगर हमसे बचेथी फेक पर जाब में पर देगे तो यह दो क्या है जरुँए मैंने करते हैं तुमझेजे नमक्त बच्चे निर्टी कटा को alc suff जब भी आप बच्चों को खिलाओना तो पहले चेक कर लो कि कैसा बना हैं अगर आपको अच्छा लगे का तभी आपके बच्छों को भी अच्छा लगे गर, तो मैं हमेशा जो है तो यह देखिए हमारे मसाला वेजिटेबल्स बनकर रेडी हो गए हैं तो आज की हमारी जो लास्ट रेसिपी है वह है बनाना पैनकेक तो इसकी रेसिपी है मैंने आपको लास्ट वीडियो में दे दिया है लेकिन एक कन्फूजन और एक कोशन आप लोगों का था कि हम मैदे की जगा पर आटा यूज कर सकते हैं तो आप बिल्कुल आटा यूज कर सकते हैं इन फैक्ट आप मैदे की जगा पर ओट्स भी यूज कर सकते हैं जितना मैदा लिया है उतना ही ओट्स ले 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 लेकिन आप जो है उसको ग्राइंडर में डिरेक्ली ग्राइंड कर जाए तो बस आज की यही टिप है तो आप लोगों को आज का वीडियो कैसे लगा मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बताना और इसकी जो रेसिपी है वह वाला व्लॉग उपर आई बुटन में आ रहा होगा तो आप वहां पर जैकर चेक कर सकते हैं कि मैंने इसको किस तरह से बन